Hello and welcome back to BodhisattvaPCS. This is Nostrum, the ultimate current affairs series for 70 BPSC preliminary examination. इस पूरे सीरीज में पूरे एक साल का, जिसमें अगस्त 2023 से 2024 तक का current affairs through video lecture and pdf note section wise आपको कवर कराए जा रहे हैं, जिसमें already science and tech and economics का खत्म किया जा चुका है। अब तक अपडेट आपको मिल चुका है through video lecture and pdf notes. Both video lecture are free for all aspirants, but pdf जो है केवल पेड मेंबर के लिए है, जिसका चार्ज दो सौ इक्यावन रुपया है। यदि आप इसका पेड मेंबर बनना चाहते हो तो ये हमारा नंबर है संतानवे एक सौ सत्तर अंठावन आठ सौ पाँच। इस पे कॉल करके व्हाट्सएप करके हमसे जुड़ के आप अपने प्रिपरेशन का पेस और स्टैंडर्ड दोनों मेंटेन कर सकते हो। ठीक है, तो आज से शुरू कर रहे हैं हम International Relations Lecture वन में अगस्त 2023 से अक्टूबर 2023 तक का आईआर से संबंधित इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट देखेंगे। ठीक है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। यदि पीवाईक्यू का आपने एनालिसिस किया होगा ना, तो आपको पता होगा पांच से छह प्रश्न सीधे सीधे आईआर से पूछे ही पूछे जाते हैं प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में, my dear friend. तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, if you are new at my channel then subscribe the channel and hit the bell icon for all the notification. पहला टॉपिक है भारतीय प्रधानमंत्री की ग्रीस यात्रा। देखो, 40 वर्षों के अंतराल के लंबे अंतराल के बाद ऐसा पहली बार हुआ कि 25 अगस्त 2023 को आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने ग्रीस की यात्रा करी। इस दौरान ग्रीस की राष्ट्रपति कतेरीना सकेला रोपुलू के द्वारा the grand cross of the order of honour से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया गया। तो काफी इंपॉर्टेंट है ये लाइन, यहाँ से प्रश्न सीधे सीधे अराइज किया जा सकता है। ये लाइन भी काफी इंपॉर्टेंट है। आप देखोगे ना, यदि पीवाईक्यू का एनालिसिस करोगे Current Affairs का, तो इसमें आईआर का काफी ज्यादा महत्व होता है my dear friend. इस दौरान भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा एथेंस में गुमनाम सैनिक के मकबरे पर भी श्रद्धांजलि अर्पित करी गई है my dear friend. इस यात्रा के दौरान दोनों पक्ष द्विपक्षीय संबंधों को रणनीतिक स्तर तक बढ़ाने और भूमध्य सागरीय क्षेत्र में भारत की पहुंच में वृद्धि करने पर भी सहमत हुए my dear friend. ठीक है, तो ये ग्रीस है, काफी इंपॉर्टेंट है, आप देखो। और यहां से इसकी मैपिंग भी, जब भी आप आईआर करो ना, तो आईआर के साथ मैपिंग काफी इंपॉर्टेंट है, लोकेशन काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमेशा चाहे हम बीपीएससी की बात करें, इधर you are preparing for BPSC, UPPSC या यूपीएससी, जो भी स्टैटिक पोर्शन एफिलिएटेड होते हैं करंट से, वहां से सीधे सीधे प्रश्न पूछा जाता है my dear friend. ठीक है, तो ग्रीस की सीमा देखो, ये अल्बानिया है, नॉर्थ मैकेडोनिया है, बुल्गारिया है, ये शेयर करता है इसे, और यहाँ पे ये टर्की है पूरब की तरफ। ठीक है, भूमध्य सागर में इसकी, मेडिटेरेनियन सी में इसकी अवस्थिति है, तो आप ध्यान में इसको रखना काफी इंपॉर्टेंट है। इसके जो पड़ोसी देश हैं इनका लोकेशन आपसे पूछा जा सकता है। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है टीटीकाका झील। देखो, जलवायु परिवर्तन के कारण देखो पेरू और बोलीविया की सीमा के ये तहत आता है टीटीकाका झील। ठीक है, और कई बार यहाँ से प्रश्न पूछा जा चुका है किन दे, दो देशों की सीमा के साथ ये साझा करता है बॉर्डर टीटीकाका लेक, तो बोलीविया और पेरू के सीमा पर है, स्थित है, अवस्थित है। ठीक है, आपको बताना चाहूंगा कि जलवायु परिवर्तन के कारण इस झील में जल स्तर में गिरावट देखी गई है और यहाँ पे जो विशेषज्ञ है ना, पर्यावरणविद, इस प्रदूषण की को भी एक बहुत बड़ी समस्या बता रहे हैं इस झील के अंतर्गत। ओवरफिशिंग के तहत यहाँ से बहुत सारी मछलियों की जो प्रजातियां हैं वो भी विलुप्त हो चुकी हैं, तो ये संकटग्रस्त हो चुका है टिटिकाका लेक। आपको बताना चाहूंगा कि बोलीविया और पेरू के सीमा पर एंडीज पर्वत पर स्थित है ये और दुनिया की सबसे ऊंची नौगम्य झील इसे माना जाता है my dear friend. दक्षिण अफ्रीका की, सॉरी, दक्षिण अमेरिका की ये सबसे बड़ी झील है, तो काफी इंपॉर्टेंट है एज ए लोकेशन वाइज। और संदर्भ क्या था Current Affairs के लिहाज से, पर्यावरण की दृष्टि से ये काफी इंपॉर्टेंट है। पॉल्यूशन, ओवरफिशिंग और इसके साथ साथ जलवायु परिवर्तन के कारण ये काफी चर्चा में बना हुआ था my dear friend. ठीक है, हमारा अगला टॉपिक है कच्चा तीवी, कच्चा तीवू द्वीप विवाद जो कि भारत और श्रीलंका में है। इसकी अवस्थिति देखो, ये काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। पाक स्टेट और रामेश्वरम के बीच स्थित है ये, ठीक है, ध्यान में रखना, काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। कच्चा तीवी द्वीप, द्वीप विवाद जो है किन दो देशों के बीच है, तो भारत और श्रीलंका के बीच है। भारत और श्रीलंका के बीच पाक जल संधि में दो सौ पचासी एकड़ क्षेत्र में विस्तृत एक निर्जन स्थान है और चौदहवीं शताब्दी में ऐसा माना जाता है कि ज्वालामुखी विस्फोट के कारण जो है इस द्वीप का निर्माण हुआ। और ये हमेशा इंडिया और श्रीलंका के बीच विवाद का केंद्र रहता है मछली पकड़ने को लेके। बाद में 1976 में इसको लेके इंदिरा गांधी की तत्कालीन गवर्नमेंट और श्रीलंकन गवर्नमेंट के बीच जो है एग्रीमेंट भी हुआ था। बाद में उसके बाद भी कंट्रोवर्सी जारी रहती है, तो वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है for pre point of view. लेकिन कच्चा तीवू द्वीप विवाद किन दो देशों के बीच है, भारत और श्रीलंका के बीच, और इसकी अवस्थिति क्या है आपने देख लिया। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है पांचवा विश्व कॉफी सम्मेलन my dear friend, काफी इंपॉर्टेंट है। बंगलुरु में 25 सितंबर से 28 सितंबर 2023 के मध्य इसका आयोजन किया गया और यह पहली बार है, ध्यान में रखना, कि जब एक एशियाई अफ्रीकी सॉरी एशियाई कॉफी उत्पादक देश ने विश्व कॉफी सम्मेलन का आयोजन किया है। आयोजन अंतर्राष्ट्रीय कॉफी संगठन द्वारा भारतीय कॉफी बोर्ड के सहयोग से करा गया है। इसकी शुभंकर की बात करें तो कॉफी स्वामी इसका शुभंकर है तथा इसकी थीम सर्कुलर इकोनॉमी और पुनर्योजी कृषि के माध्यम से स्थिर, काफी इंपॉर्टेंट ये, ये इसका थीम है, ये इंपॉर्टेंट थीम है, ध्यान में रखना। सर्कुलर इकोनॉमी क्या होती है और पुनर्योजी कृषि क्या होती है, रीजनरेटिव एग्रीकल्चर, मैं दोनों बता चुका हूं प्रीवियस इकोनॉमी वाले सेक्शन में। नीचे कमेंट करके बताओ यदि आप हमारे फॉलोअर हो और रेगुलर हमारा वीडियो देखते रहते हो तो, ठीक है।
अब ये तो हो गया कॉफ़ी से रिलेटेड संदर्भ जो करंट में बना हुआ है। यदि इसकी करंट स्टैटिक पोर्शन को देखें कॉफ़ी से संबंधित, तो इसकी जो आवश्यक जलवायु परिस्थितियां हैं आप सबको पता होगा, गर्म और आर्द्र जलवायु में ये ज़्यादा उत्पादित किया जाता है। तापमान 15 डिग्री से 28 डिग्री सेल्सियस तक चाहिए। वर्षा 150 से 250 सेंटीमीटर तक वर्षा भी चाहिए। मिट्टी के लिए अच्छी जल निकासी वाली दोमट मिट्टी सबसे आदर्श मिट्टी मानी जाती है। सबसे अधिक यहाँ पे दोमट मिट्टी में इसका उत्पादन अधिक होता है। हालांकि हमारी इंडिया में लेटराइट मिट्टी वगैरह पे इसकी खेती ज़्यादा होती है। देश में सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य आपका कर्नाटक है, जो भारत की कुल 70% कॉफ़ी का उत्पादन करता है। इसके अलावा अन्य राज्य केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और ओडिशा हैं। My dear friend, coffee की दो प्रसिद्ध प्रजातियां अरेबिका और रोबस्टा हैं। और भारत को, भारत की कॉफ़ी को ना सर्वोच्च श्रेणी की कॉफ़ी मानी जाती है क्योंकि इसे छाया में उत्पादित किया जाता है। तो कॉफ़ी से रिलेटेड हमने जो भी संदर्भ था, चाहे स्टैटिक और करंट, दोनों को देख लिया। हमारा अगला टॉपिक है किसानों के अधिकारों पर वैश्विक संगोष्ठी आयोजित करी गई 12 से 15 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में। देखो, काफ़ी सेलेक्टिव होके, काफ़ी रिजल्ट ओरिएंटेड और जो पॉइंट ऐसे होते हैं ना जो एग्जामिनेशन में पूछने हैं कि जिनकी हाई प्रोबेबिलिटी होती है, जो करंट संदर्भ है, जो करंट टेम्परामेंट है बीपीएससी का, इसी को ध्यान में रखते हुए सारे टॉपिक्स जो है इसमें इंक्लूड करे गए हैं my dear friend. तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेके लास्ट तक जरूर देखना if you are serious for 70 BPSC examination my dear friend. और इसका pdf यदि लेना चाहते हो, अपने खुद से भी नोट्स बना सकते हो, बट यदि आप pdf लेना चाहते हो, आपको पता है कि कोई भी संस्था रन वगैरह करने के लिए थोड़े बहुत पैसे की आवश्यकता होती है, इसलिए इसका pdf जो है पेड है, जो कि काफ़ी मिनिमम चार्ज है दो सौ इक्यावन रुपये। आप इसे यदि खरीदना चाहते हो तो नीचे वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका प्रोसीजर दिया हुआ है, उसे फॉलो करके आप इसे खरीद सकते हो। किसानों के अधिकारों पर वैश्विक संगोष्ठी हमने बताया नई दिल्ली 12 से 15 सितंबर 2023 को आयोजित करी गई, जिसका मुख्य उद्देश्य विश्व भर में किसानों के अधिकारों को लागू करने के मार्ग में आने वाली चुनौतियों तथा उपलब्ध अवसरों का पता लगाना था my dear friend. ठीक है, हमारा अगला टॉपिक है नगार्नो कारबाख, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और देखो ये मतलब पिछले एक साल से डेढ़ साल से चर्चा में बना हुआ है। आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच ये वाला क्षेत्र है, रेड कलर वाला क्षेत्र, और कंट्रोवर्शियल क्षेत्र है। ये दोनों एक दूसरे से लड़ते रहते हैं इसको लेके। अजरबैजान द्वारा नागोर्नो काराबाख क्षेत्र में आर्मेनियाई सेना के विरुद्ध सैन्य अभियान आरंभ कर दिया गया है। ठीक है, ये काकेशस पर्वत आपको पता है अवस्थिति, और दक्षिण काकेशस में एक भू आबद्ध पहाड़ी क्षेत्र है यह। 1917 में रूसी साम्राज्य के पतन के पश्चात अजरबैजान और आर्मेनिया दोनों देशों ने इस क्षेत्र पर दावा करना शुरू कर दिया था। अंतर्राष्ट्रीय संधि की माने जो इस क्षेत्र को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल समृद्ध अजरबैजान के हिस्से के रूप में मान्यता प्राप्त है, लेकिन अधिकांश निवासी जो है इसके हैं ये आर्मेनियाई नृजातीय समूह के हैं। तो दोनों के बीच कंट्रोवर्सी होना ये लाजमी है। इसका लोकेशन आपको पता होना चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है लोकेशन के बीच। और ये लोकेशन का जो एरिया है पूछा जा सकता है कि नागोर्नो काराबाख रीजन जो है किन दो देशों के बीच विवाद का केंद्र है my dear friend, ठीक है। आर्मेनिया में देखो ये कितना बढ़िया लेक दिया गया है, लेक सेवान, ठीक है। तो ये भी यहाँ से पूछा जा सकता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला very very quite important topic है भारत सऊदी अरब रणनीतिक साझेदारी परिषद की प्रथम बैठक आयोजित करी गई। देखो पिछले बार सितंबर में आपको पता है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के समापन हुआ था और नई दिल्ली की इसी समापन के बाद जो है नई दिल्ली की एक दिवसीय राजकीय यात्रा पर आए सऊदी क्राउन प्रिंस और सऊदी क्राउन प्रिंस और प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलाम सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद के साथ हैदराबाद हाउस में द्विपक्षीय बैठक हुआ था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और दोनों शामिल हुए थे इसमें। एसपीसी जो कि स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप कमेटी की स्थापना करी गई है, कमीशन की स्थापना करी गई है, ये 2019 में करी गई थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। प्रश्न यहाँ से राइज हो सकता है कि भारत सऊदी अरब रणनीतिक साझेदारी परिषद की स्थापना कब करी गई थी? 2019 में, ठीक है। और इस साझेदारी की प्रथम बैठक हुई थी ग्यारह सितंबर 2023 को। बैठक में 50 बिलियन डॉलर की वेस्ट कोस्ट रिफाइनरी परियोजना को तेजी से पूरा करने के लिए एक टास्क फोर्स गठन करने पर सहमति बनी, जिसका लक्ष्य क्या है? कब कभी भी बताता हूँ, देखो हम तो ऐसे गांव में इकट्ठा हो जाते हैं बेमतलब के, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे कभी भी कोई भी एक दूसरे से हाथ भी मिलाता है तो वो वहाँ पे अपने इंटरेस्ट को देख के मिलाता है, रिलेशन स्थापित करने को देख के मिलाता है, एक दूसरे से कितना फ़ायदा है ये देख के मिलाता है। तो इसका लक्ष्य क्या है? महाराष्ट्र के रत्नागिरी में एशिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी स्थापित करना, ठीक है। तो एशिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी कहाँ पे स्थापित करी जा रही है? महाराष्ट्र के रत्नागिरी में अंडर वेस्ट कोस्ट रिफाइनरी परियोजना, ठीक है, सऊदी अरब और भारत के रणनीतिक साझेदारी के बदौलत। इसका जो क्षमता होगा वो 60 मिलियन टन वार्षिक होगी my dear friend. यह अरमक अरामको जो कि सऊदी अरब का कंपनी है, तेल उत्खनन कंपनी है, फिर Abu Dhabi national oil company संयुक्त अरब अमीरात की है और भारतीय कंपनियों के बीच ये एक त्रिपक्षीय परियोजना है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना। अब आ जाते हैं हम इजराइल और फिलिस्तीन हमास का जो कन्फ्लिक्ट अभी चल रहा है उसको लेके। ऑपरेशन आयरन सोर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। योम किप्पुर युद्ध के 50वीं वर्षगांठ पर हमास के द्वारा ऑपरेशन अल अस्का सॉरी अक्सा स्टॉर्म के तहत जो है इजराइल पर हमला किया गया 6 अक्टूबर 2023 को। ठीक है, 8 अक्टूबर 2023 को इजरायली सरकार द्वारा हमास के विरुद्ध औपचारिक रूप से इसके अगेंस्ट में युद्ध की घोषणा करी गई। हमास एक आतंकवादी संगठन है, आप सबको पता होगा। ये जो ऑपरेशन शुरू करा गया इजराइल के द्वारा अगेंस्ट हमास, ये ऑपरेशन आयरन सोर्ड के नाम जो है इसको दिया गया है। ठीक है, अब ये तो कॉन्फ्लिक्ट हो गया दोनों देशों के बीच, फिलिस्तीन और इजराइल के बीच। वहाँ पे बहुत सारे भारतीय फंस गए थे इजराइल में, तो उनको वहाँ से एयरलिफ्ट कराने के लिए, वहाँ से सुरक्षित निकालने के लिए ऑपरेशन अजय चलाया गया भारत के द्वारा। भारत द्वारा इजराइल हमास युद्ध के बीच इजराइल में फंसे लगभग 18,000 नागरिकों की सुरक्षित सुरक्षित वापसी के हेतु ऑपरेशन अजय आरंभ करा गया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना। ऑपरेशन अजय भारत के द्वारा शुरू करा गया। ऑपरेशन अल अक्सा स्टॉर्म जो है हमास के द्वारा इस ऑपरेशन के तहत इजराइल पे हमला किया गया और इजराइल जो है ऑपरेशन आयरन सोर्ड के तहत हमास के विरुद्ध औपचारिक युद्ध की घोषणा भी कर दी इसके अगेंस्ट में। My dear friend, Israel काफ़ी चर्चा में है, देखो इसका डिफेंस सिस्टम काफ़ी स्ट्रांग है। आपने देखा होगा ना रामायण या महाभारत में जब दो तीर इधर से आते हैं तो एक दूसरे से टकरा के एक दूसरे के प्रभाव को नष्ट कर देते हैं। तो आयरन डोम सिस्टम भी इजराइल का कुछ ऐसा ही है। इजराइल को इसे सुरक्षा प्रदान किया गया है। कोई आ, मतलब आतंकवादी आतंकवादी संगठन या दुश्मन इसके ऊपर प्रहार करता है ना, तो इजराइल की यह सबसे उन्नत कम दूरी की और जमीन से हवा में मार करने वाली वायु रक्षा प्रणाली है। या आने वाले किसी भी निकट रॉकेट मिसाइल या मानव रहित वाहन को ट्रैक करके उसको निष्क्रिय कर देती है, जिसकी सफलता दर 80 से लगभग 90 फीसदी के बराबर है। My dear friend, हमारा अगला टॉपिक इसी से संबंधित राफा क्रॉसिंग है। गाजा पट्टी से सबसे दक्षिण निकास बिंदु मिस्र का नियंत्रण है, एकमात्र निकास है जो इजरायली क्षेत्र की ओर नहीं जाता। ये है राफा क्रॉसिंग, ध्यान में रखना। ये बहुत सारे बॉर्डर क्रॉसिंग लाइन है, जैसे ये राफा क्रॉसिंग हो गया, इस पे इजराइल का कोई कमांड नहीं है। लेकिन दूसरा ये देखिएगा केरेम शालोम क्रॉसिंग है, ये बॉर्डर क्रॉसिंग है, यहाँ से वाणिज्यिक वस्तुओं के लिए ये काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। फिर यहाँ पे उत्तर में देखो इरेज क्रॉसिंग है, इसमें भी इजराइल का पूरा पूरा कमांड है। तो गाजा में और इसके बाहर दो अन्य सीमा क्रॉसिंग भी है। इरेज उत्तर में स्थित है, जैसे कि मैंने बताया, इसका उपयोग इजराइल के लोगों के द्वारा किया जाता है। और दक्षिण में स्थित केरेम शलोम शालोम है, विशेष रूप से वाणिज्यिक वस्तुओं के लिए ये क्या है, काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। इजराइल द्वारा नियंत्रित इरेज और केरेम शालोम दोनों की वर्तमान में घेराबंदी कर दी गई है, my dear friend. ठीक है, हमारा अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है भारत यूके टू प्लस टू संवाद। देखो टू प्लस टू दो चैनल के द्वारा ये संवाद किया जाता है। एक में विदेश मंत्री होता है और दूसरे में रक्षा मंत्री। जब फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर दोनों साथ में मिलके अपने अलाई देश के साथ उनके भी फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर के साथ वार्ता करते हैं, तो इसे टू प्लस टू संवाद के नाम दिया जाता है। भारत यूके टू प्लस टू संवाद 16 अक्टूबर 2023 को नई दिल्ली में आयोजित किया गया। टू प्लस टू वार्ता जिसमें विदेश और रक्षा मंत्री दोनों शामिल होकर संवाद करते हैं। इसके तहत व्यापार, निवेश, रक्षा, महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों, नागरिक उड्डयन में आने वाले सहयोग की संभावनाओं पर चर्चा करी गई है my dear friend. ठीक है, हमारा अगला टॉपिक है कैटालोनिया। काफी इंपॉर्टेंट है, उत्तर पूर्वी स्पेन में एक स्वायत्त क्षेत्र है Catalonia my dear friend. Catalonia अलगाववादियों को माफी दे दी गई, इस संभावना के विरुद्ध जो है बार्सिलोना में काफी ज्यादा, यहाँ पे तो बार्सिलोना है, काफ़ी बड़े पैमाने पर जो है विरोध प्रदर्शन आयोजित किए गए। तो कैटालोनिया अपने आप में स्टैटिक पॉइंट हो जाता है, कंट्रोवर्शियल है, यहाँ पे हमेशा कन्फ्लिक्ट उभर के सामने आते रहता है, तो ये याद रखना इसका लोकेशन कहाँ है। तो ये था हमारा आईआर से संबंधित लेक्चर वन, जिसमें हमने अगस्त 2023 से अक्टूबर 2023 तक के International Relations से संबंधित करंट डेवलपमेंट को देखा my dear friend. I hope कि आपको टॉपिक का जो भी कंटेंट था, जो भी मैंने कन्वे करने की कोशिश करी, आपके जेहन तक आसानी से उतर गया होगा। आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। और हाँ, यदि हमसे जुड़ना चाहते हो, पेड मेंबर बनना चाहते हो इसका, तो ये हमारा नंबर है 9717058805। इस पर कॉल करके, व्हाट्सएप करके हमसे जुड़ के आप अपने प्रिपरेशन का पेस और स्टैंडर्ड दोनों मेंटेन कर सकते हो हमारे फ्रेंड।